तो ये देखो प्यारे बच्चों, अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे कि इसमें क्या कहा जा रहा है, तो इस क्वेश्चन को देखोगे तो एसी सर्किट है जिसमें करंट ए फ्लो हो रहा है, तो करंट आई की जो वैल्यू है वो फाइव साइन यहाँ से फाइव साइन हंड्रेड टी और माइनस पाई बाई टू से करंट फ्लो हो रहा है। पोटेंशियल डिफरेंस इसके बीच दिया हुआ है, तो potential difference V is equal to two hundred यहाँ से और साइन यहाँ से हंड्रेड टी के इक्वल है। तो कहता है पावर कंजम्पशन, अगर तुम यहाँ से देखोगे तो पावर देखोगे यहाँ पे एवरेज पावर जो होता है वो I R M S, I R M S यहाँ से बी आर एम एस और यहाँ से कॉस फाई के इक्वल होगा। तो इसमें और इसमें फेज का डिफरेंस डेल्टा फाई अगर तुम देखोगे तो यहाँ से phi two minus phi one के इक्वल आ जाएगा। तो जो फाई टू इनमें फेज का डिफरेंस देखोगे तो hundred T minus hundred T और यहाँ से प्लस पाई बाई टू, तो ये हंड्रेड टी हंड्रेड टी करा तो ये पाई बाई टू यहाँ से फेज का डिफरेंस आ गया। तो पाई बाई टू जैसे ही फेज का डिफरेंस देखो I R M S B R M S cos pi by two ninety, तो पूरा ज़ीरो आ जाएगा। तो एवरेज पावर जो है इस फेज डिफरेंस को लेके ज़ीरो होगा, चाहे भले ही आर एम एस और बी आर एम एस कितना हो।